सो गाइस, जैसे कि मैंने एक पुरानी वीडियो पे आपको इन्फॉर्म किया था कि इंडियन ऑयल में बहुत जल्दी पाइपलाइंस डिवीजन में रिक्रूटमेंट आने वाला। फाइनली इंडियन ऑयल ने पाइपलाइन डिवीजन का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी है। आप देख सकते हो मैंने इंडियन ऑयल का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑन करके रखा है। गाइस, यहाँ पे आपको हर एक इंपॉर्टेंट चीज इतना आसान तरीके से समझाऊंगा, शायद आपको और कहीं समझ में नहीं आए। आप यहाँ से बस आपको ध्यान से देखना। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा एक बड़ा सा बॉक्स। ओके, इसी बॉक्स में आपको मिलेगा कि कौन सी रीजन पे, किस स्टेट में क्या क्या वैकेंसी है, किस पोस्ट पे वैकेंसी है, कितना कितना वैकेंसी है, और ये कास्ट वाइज भी डिवाइड कर दिया कि किस किस कास्ट में कितना कितना वैकेंसी है। आपका मन में जरूर सवाल आ रहा होगा, साला ये ERPL क्या है, NRPL क्या है, यहाँ पे EA क्या है, TA क्या है। ये तो समझ में आ रहा है कि टेक्नो इंडिया या फिर ऑपरेटर या फिर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, ये तो समझ में आ रहा है। घंटा ये TA क्या है, EA क्या है। ओके, और यहाँ पे वैसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि WRPL क्या है, और नीचे हम जाएंगे तो और भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि SCRPL क्या है, SRPL क्या है। तो यहाँ पे मैं आपको सारा डिटेल्स बताऊंगा, तो वीडियो को बस आपको कंप्लीट देखना है, ठीक है। सबसे पहले बता दूं कि ERPL है, ये रीजन का नाम है, जैसे कि इस ये है eastern region pipelines division. Okay, और नीचे हम जाएंगे कि NRPL, जैसे कि इसे हम नॉर्थर्न रीजन पाइपलाइन डिवीजन बताएं बोलेंगे। वैसे WRPL ये वेस्टर्न हो गया। ओके, वैसे एस एस में साउथ हो गया, south region west, south region pipelines division. Okay, वैसे ये पोस्ट का नाम है, जैसे हम ये TA बोलते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये है असिस्ट सॉरी इंजीनियरिंग असिस्टेंट, और TA जो है, TA है टेक्निकल अटेंडेंट। ओके, ये पोस्ट का नाम है। ओके, और आपको यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा। आपको बस बता देता हूँ कि ये आप देख सकते हो कि state West Bengal. Okay, post क्या है, EA, मतलब ये का मतलब है assist sorry engineering assistant. Okay, post code हो गया, number of vacancy only one vacancy है, और कास्ट के हिसाब से ओनली यूआर से, यूआर कास्ट कैटेगरी से एक ही लोगों का पोस्टिंग हो सकता है। वैसे वेस्ट बंगाल फिर हो गया ERPL same, यहाँ पे टेक्निकल अटेंडेंट का पोस्ट है, और यहाँ पे टोटल वैकेंसी दो है, और ओनली यूआर कैटेगरी और एससी कैटेगरी से एक एक लोग पोस्टिंग दिया जा सकता है। और यहाँ पे और एक ऑप्शन है ex serviceman, EXSM जो है ये एक्स सर्विसमैन है, और यहाँ पे कोई एक ही बंदा का पोस्टिंग हो सकता है। ओके, और यहाँ पे जो PWBD है, ये मैं आपको बता दूं, जो लोग मेडिकली अनफिट होते हैं उन्हीं लोगों के लिए PWBD होता है। वैसे आप नीचे देख सकते हैं कि बिहार से हो गया, झारखंड से हो गया, दिल्ली से हो गया, हरियाणा, पंजाब, ठीक है, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि टोटल वैकेंसी क्या है यहाँ पे और कैटेगरी के हिसाब से कि, कि, किस कैटेगरी में कितना कितना वैकेंसी है, आप यहाँ से आराम से चेक कर सकते हो। नीचे उड़ीसा के लिए भी, उड़ीसा स्टेट के लिए भी था। नेक्स्ट आता है age limit. Okay, candidate should not be less than 18 years of age and should not be more than 26 years. Okay, आप 18 से एबव होंगे या 26 से बिलो होंगे, 26 से एबव होगा तो नहीं हो पाएगा। अब देखेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इंजीनियरिंग असिस्टेंट जो मैकेनिकल डिपार्टमेंट से होंगे उनके लिए तीन साल का three years full time diploma या फिर टू इयर्स का आईटीआई करके आप लैटरल एंट्री करके कंप्लीट किए हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर ऑटोमोबाइल्स इंजीनियरिंग। ओके, मिनिमम यहाँ पे कंडीशन रखा है कि 55% रिजल्ट किए हो तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो। सेकंड में आता है engineering assistant, engineering assistant electrical. Okay, यहाँ पे आपको वैसे सेम तीन साल का आप डिप्लोमा कोर्स किए हो तो अप्लाई कर सकते हो या फिर दो साल का आईटीआई करके लैटरल एंट्री करके आप कंप्लीट किए हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको electrical engineer and electrical and electronics engineering का कोर्स किए हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे भी सेम 55% मिनिमम रिजल्ट चाहिए। ओके, थर्ड में आता है इंजीनियरिंग असिस्टेंट। ओके, यहाँ पे आपको three years of full time diploma या फिर two years through lateral entry after ITI. ITI के बाद आप दो साल का डिप्लोमा लैटरल एंट्री करके किए हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए यहाँ पे और कुछ कोर्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग किए हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग किए हो या फिर आप electronics and radio communication engineering किए हो या फिर आप instrumentation and process control engineering किए हो या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंजीनियरिंग किए हो, ये सब कोर्स से डिपार्टमेंट से आप बिलोंग करते हो तो फिर आप इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको टोटल क्या चाहिए, 55% रिजल्ट चाहिए तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो। सो गाइस फोर में आएगा इंजीनियरिंग असिस्टेंट ऑपरेशंस। ओके, यहाँ पे सेम आप तीन साल का डिप्लोमा कोर्स किए हो या फिर आप आईटीआई कंप्लीट करके दो साल का लैटरल एंट्री करके डिप्लोमा कंप्लीट किए हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे chemical engineering and mechanical engineering and उसके बाद automobile engineering, electrical engineering, electrical and electronics engineering, ऐसे आप इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग तक आप ये सब डिपार्टमेंट से आप बिलोंग करते हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट हम जाएंगे, ये भी सेम है, यहाँ पे भी आप 55% रिजल्ट अचीव किए हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट में फाइनली लास्ट में आता है टेक्निकल अटेंडेंट, जो आप टेंथ पास हो या फिर आईटीआई पास हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो।
गाइस, जो लोग टेक्निकल अटेंडेंट में अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग टेंथ या फिर आईटीआई से पास आउट है। मैं उन्हीं लोगों के लिए बता दूं कि यहाँ पे आईटीआई आपका कोर्स इलेक्ट्रिशियन से स्टार्ट होके यहाँ पे mechanic mechanic refrigeration and air conditioner course तक मिनिमम आप दो साल तक कोर्स कंप्लीट किए हो तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो यहाँ तक। ओके, तो यहाँ पे इसके अंदर है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, फिटर है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है। ऐसे आप mechanic, refrigeration and air conditioner से कोई भी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। ओनली जो लोग मैकेनिक डीजल कोर्स से बिलोंग करते हैं उन्हीं लोगों के लिए एक साल कोर्स किए तो अप्लाई कर सकते हैं। आज हम फाइनली देखेंगे सैलरी कितना मिलेगा। यहाँ पे आप, आपको सैलरी इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल या फिर इंजीनियरिंग असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल या फिर engineering assistant T and I and engineering assistant operation post के लिए आपको सैलरी मिलने वाला है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से शुरू होकर वन लाख फाइव थाउजेंड तक। नेक्स्ट जो लोग टेक्निकल अटेंडेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उन्हें उन लोगों को मिलेगा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से सेवेंटी एट थाउजेंड तक। Okay, basic P A and D A H R A and such other benefit shall be admissible as per the rules of corporation. Okay, corporation के रूल्स के हिसाब से आपको जो भी मिलना चाहिए डीए पे डीए एचआरए आपको सारा कुछ मिलेगा। नेक्स्ट आता है एप्लीकेशन फी। ओके, यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि आप अगर ओबीसी हो या जनरल हो या फिर आप ईडब्ल्यूएस हो, आपको सौ रुपया देना पड़ेगा एप्लीकेशन फ़ी। अगर आप एससी एसटी या फिर पीडब्ल्यूबीडी से बिलोंग करते हो तो आप मुफ्त में मुफ्त में आप अप्लाई कर सकते हो, आपको कोई पैसा देना नहीं पड़ेगा। ओके, सेकंड में इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहाँ पे आपको जो पैसा देना, चार्जेस देना पड़ेगा सौ रुपया, ये आपको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आप वंस आप पेमेंट कर चुके हो सौ रुपया, then आपको कभी रिफंड नहीं मिलने वाला है। ओके, रिफंड का कभी उम्मीद भी मत रखना। यहाँ पे एक सबसे बड़ी बात है जो एज रिलैक्सेशन है, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन से कि यहाँ पे मैक्सिमम एज है 26, राइट। बट यहाँ पे यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये बोल रहा है कि अगर आप एस सी एस टी से हो तो आपको फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, मतलब आपका एज 31 है, ओके, आपका एज 31 है तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, right. Next next official notification ये बोलता है कि अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो, अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो आपको भी रिलैक्सेशन दिया जाएगा, वो भी तीन साल का, मतलब आपका एज 29 है तभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप पीडब्ल्यूबीडी से बिलोंग करते हो तो फिर आपको 10 साल का एज रिलैक्सेशन, मतलब टोटल 26 ये प्लस 10 साल, टोटल 36 एज है आपका, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, सेकंड में आता है अगर आप पीडब्ल्यूबीडी मतलब आप मेडिकली अनफिट हो एंड उसके साथ साथ आप ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हो, तेरह साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, थर्टीन साल का, थर्टीन इयर्स का, मतलब आपका एज 26 प्लस थर्टीन है तो फिर आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो।
आप अगर ओबीसी से हो और उसके साथ साथ आप मेडिकली अनफिट भी हो तो फिर आपका एज 39 है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। आप S C S T caste से, कास्ट से हो, उसके साथ साथ आप मेडिकली अनफिट भी हो तो फिर आपको 15 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, जो आपको 26 प्लस 15 टोटल आपका 41 एज है, तभी भी आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल। उसके बाद आता है सिलेक्शन मेथोलॉजी। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको 40% क्वालिफाई करना पड़ेगा, मिनिमम 40% रिजल्ट आपको करना पड़ेगा, तभी आप एस पी पी टी के लिए क्वालिफाई हो पाओगे। ओके, पर जो रह, रह गए एस सी एस टी या फिर एक्स सर्विसमैन या फिर P W B D medically unfit लोग, उन लोगों को 10% रिलैक्सेशन है, जो आपको 30% मिनिमम रिजल्ट सिक्योर करना पड़ेगा। अगर आप 30% रिजल्ट रखते हो तो फिर आप एस एस पी टी के लिए एलिजिबल हो जाओगे। उसके बाद आता है written test modality. Okay, written test आपका 27 मार्च 2022 संडे को होगा। Okay, written test shall be of objective type multiple choice question. आपका मल्टीपल टाइप क्वेश्चन रहेगा, जो आपको चार ऑप्शंस दिया जाएगा, आपको चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन को चूज करना पड़ेगा। There are 100 questions in the written test, आपका टोटल 100 क्वेश्चंस दिया जाएगा। Okay, each correct answer shall carry 1 mark. एक ही क्वेश्चन का आंसर सही आंसर करते हो तो आपको एक मार्क मिलेगा, 1 मार्क मिलेगा। Okay, for the post of engineering assistant out of 100 objective type question, 75 question shall be from the concerned engineering discipline of diploma level. आपको प्रिपरेशन इसी, इसी के हिसाब से करके जाना है। ओके, और 25 questions of general aptitude, 25 questions आपका जनरल एप्टीट्यूड से आएगा एंड एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग से आएगा, एंड जनरल इंग्लिश जो यहाँ पे है, general English and numerical aptitude and general knowledge etcetera. वैसे टेक्निकल अटेंडेंट के लिए वैसे सेम 100 क्वेश्चंस मिलेगा, 75 question shall be on technical discipline, technical discipline से 75 क्वेश्चन आएगा। मोटर हो गया, मोटर मशीन हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, फिटर हो गया, इसी सब्जेक्ट से आपका 75 क्वेश्चन आएगा and 25 question will be asked on general aptitude and reasoning, general English, numerical aptitude. तो 75 क्वेश्चन आपका सिलेबस से आएगा, 25 क्वेश्चन आपका जनरल नॉलेज से आएगा। ओके, तो there shall be no negative marking, यहाँ पे आपको कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। Duration of written test shall be 90 minute, आपको टोटल 90 मिनट्स मिलने वाला है एग्जाम में। Duration of written test for P W B D जो मेडिकल अनफिट है उनके लिए 120 मिनट्स मिलने वाला है। जो लोग एस एस पी टी clear करते हैं उन लोगों को मेडिकली फिट सर्टिफिकेट लेके जाना है साथ में। ओके, और जो लोग पी डब्ल्यू बी डी हो गए, मेडिकली अनफिट लोग, उन, उन लोगों को हैंडीकैप सर्टिफिकेट लेके जाना है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, बाकी ये तो आपको ज़रूर पता होगा कि एग्जाम देने के लिए आप जाते हो, अगर जाते हो तो फिर आपको साथ में एक आपका आईडी प्रूफ लेके जाना है, लाइक पान कार्ड हो गया या फिर आधार कार्ड हो गया, वही लिखा हुआ है यहाँ। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या आपको ध्यान रखना है फॉर अप्लाई करने से पहले। Okay, the candidate must have an active email ID and mobile number which must be valid for at least next one year. यहाँ पे और एक चीज़ है सेकेंड नंबर पे कि आप जो भी फोटो अपलोड करोगे size between 20 to 50 के बी होना चाहिए इन जेपीजी फॉर्मेट। ओके, और सिग्नेचर आपका ब्लैंक इंक से करना और इसका साइज 10 टू 13 के बी होना चाहिए और ये ये भी जेपीजी फॉर्मेट में। ओके, ये आप रेडी रखना, उसके बाद आप एप्लीकेशन को ऑन करो अप्लाई करने के लिए। मैं नेक्स्ट बता देता हूँ कि आपको अप्लाई कैसे करना है, जो यहाँ पे है how to apply. Okay, ये जो आपको वेबसाइट दिख रहा होगा, ये वेबसाइट आपको मेरा डिस्क्रिप्शन में भी आप चेक करो, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ये डिस्क्रिप्शन से लिंक को ओपन करो, ओपन करने के बाद मैं मैं भी आपको नेक्स्ट दिखा दूंगा। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं कि यहाँ पे आपको सारा रीजन पे आपको मेल आईडी दिया गया है। आपको कहीं पे भी कुछ भी प्रॉब्लम आता है, डाउट आता है, तो डायरेक्टली आप इसी मेल आईडी पे क्वेश्चंस कर सकते हो। आप जिस रीजन से बिलोंग करते हो, जिस रीजन पे आप अप्लाई करना चाहते हो, उसी रीजन का मेल आईडी से आप इंक्वायरी कर सकते हो। सो गाइस, चलिए हम मैं आपको ये वेबसाइट ओपन करके बता देता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। मैं यहाँ से कॉपी कर सो गाइस, आप देख सकते हो मैंने वेबसाइट को क्रोम ब्राउज़र पे पेस्ट कर दिया और ये ऑन करने के बाद आपको डायरेक्ट नीचे जाना है। ये वाला यहाँ पे नीचे click here for active openings, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि Indian oil pipelines recruitment non executive, यहाँ पे आपको क्लिक करना है सेकंड वाला पे। फिर से आप यहाँ पे एक्टिव ओपनिंग्स पे चेक कर सकते हो for filling non executive vacancies in pipelines division, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन अब अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, यहाँ यहाँ पे नीचे आपको लिखा है रजिस्टर now. अगर आप ऑलरेडी पहले से रजिस्टर हो तो यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हो आपका आईडी पासवर्ड फिलअप करके। अगर आप रजिस्टर नहीं हो, नया यूजर हो, तो आप यहाँ पे रजिस्टर now पर क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हो। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स आपको एक एक करके ध्यान से फिलअप करना है। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.